चानक के समसाम की विशेश में आप सभी का स्वागत है इसरों ने अंतरिक्ष के छित्र में अभी बहुत बड़ी सफलता हासिल की है इसरों के PSLV C-51 ने अंतरिक्ष में अपने उपक्रों को सफलता पूर्वक प्रक्षेपित किया है इसी से सम्मदित हमारा आज का विशे है तो आईए जानते हैं इसके बारे में विस्तार से हमारे आज की विशे के बारे में और वो है PSLV C-51 तो चलिए सबसे पहले देखते हैं ये चर्चा में क्यूं है इसरो की वाणिजी के काई New Space India Limited का ये प्रथम समर्पित मिशन है और इसी के तहर्ट ब्राजील के Amazonia 1 और 18 अन्य उपक्रों को अंत्रिक्ष में सफलता पूर्वक प्रक्षेपित किया गया है और ये कार्ये शिरी हरी कोटा अंत्रिक्ष केंदर से किया गया है तो हमारा ये मिशन कुल 19 उपक्रों को लेकर अंत्रिक्षान में गया है और इन 19 उपक्रों में से कुछ उपक्रों भारत के और कुछ वीदेशों से सम्मन्दित है इन में से 5 उपक्रह चात्रों द्वारा बनाए गया है और ये जो Amazonia 1 है कि ब्राजील का उपक्रह है और वहां का पहला प्रात्मिक उपक्रह भी ये है इसे लेकर ये अंत्रिक्ष में गया है अब हम बात करेंगे प्रक्षेपन के बारे में विस्तार से PSLB C-51 जो की Polar Satellite Launch Vehicle है ये इसका 53-वा मिशन है यानि की 53-वा मिशन है इसने ब्राजील के Amazonia उपग्रह को प्रात्मिक उपग्रह के तोर पर लॉँच किया है इसके साथ ही भारतिय अंतरिक्ष केंदर से कुल 18 सहयात्री उपग्रों को ये अपने साथ ले कर गया है PSLB के द्वारा जो 18 उपग्रों का प्रक्षेपन किया गया है उनमें से 3 उपग्रह सेक्षिनिक संसानों द्वारा बनाए गये हैं और ये यूनिटी सेट से सम्मन्दित है इसके द्वारा एक उपग्रह अंतरिक्ष केट्स इंडिया से है एक सतेश धवन सेटलाइट से है और 14 उपग्रह जो है वो न्यू इंडिया लिमिटिट से समन्दित है अब बात करते हैं आनन्द सेटलाइट की आनन्द सेटलाइट इसलिए भी चर्चा में है क्योंकि इसको बिल्कुल मोके पर इस मिशन के साथ नहीं भीजा गया है भारत का अंतरिक्ष के चेतर में स्टार्ट अप है पिक्सल पिक्सल ने आनन्द को बनाया था और कुछ सौफ्ट्वेर समन्दी कारणों की चलते इसको अंतरिक्ष में भीजा नहीं गया है INS-2DT इस मिशन के साथ इसे भी नहीं भीजा गया है अब हम विस्तार से बात करेंगे आनन्द और अन्य सेटलाइट्स के बारे में कि इनको किस ने बनाया है और इन सब तथ्यों के बारे में हम बात करेंगे आनन्द की अगर बात करें तो मैं पहले भी बोल चुकी हूँ कि भारतिय अंतरिक्ष छेत्र का स्टार्ट अप है पिक्सल पिक्सल के द्वारा इसे बनाया गया है सतीश धवन उपग्रह का निर्मान चन्नेई आधारित स्पेस केट्स इंडिया ने किया है इसी तरह से यूनिटी सेट के जो तीन उपग्रह है उन तीनों उपग्रों का निर्मान जो है जैपियर इंस्टिट आफ टेक्नोलजी जो की शीरी पैरम बदूर में है जी एच राय सोना कॉलेज आफ इंजिनेरिंग और शीरी शक्ति इंस्टिटूट आफ इंजिनेरिंग एंड टेक्नोलजी कोईमबटूर इनने सयुक्त उपक्रम के रूप में इन तीन का निर्मान किया है अब हम अगले स्लाइड में देखेंगे जो सबसे इंपॉर्टेंट इसमें मिशन के अंदर जो उपग्रेपक्षेपित किया गया है ब्राजील का अमिजोनिया वन इसके बारे हम विस्तार से बात करेंगे पीएसलवी, C51, एमिजोनिया, वन इसरो की वानिजिक एकाई है न्यू स्पेस, इंडिया लिम्टेट न्यू स्पेस, इंडिया लिम्टेट का ये पहला समर्पित वानिजिक मिशन है इसके आलावा, अमिजोनिया, चार साल तक अंतरिक्ष में रहेकर अपने डाटा भेजता रहेगा और इस उपग्रे की लॉंचिंग के लिए, ब्राजील का एक विज्यानिकों का दल भी भारत में आया था भारत की तरफ से पहली बार ब्राजील के किसी उपग्रे को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित किया गया है ब्राजील के लिए जो उपग्रे प्रक्षेपित किया गया है, यानि कि अमेजोनिया वन उपग्रे इससे काफे सारी मदद ब्राजील को मिलेगी जैसे कि Amazon जंगलों में कटाई के बारे में इसमें डाटा उपलब्द हो पाएगा उस कटाई के बारे में पूरी जानकारी मिल पाएगी इसके साथी क्रिशी समंदी बहुत सारी जानकारियां भी इससे मिल पाएगी बहुत विस्तरित रूप से एनालाईज किया जा सकेगा कि क्रिशी से सम्मंदित क्या क्या चीज़ें हमें कहां कहां पर करनी चाहिए यूजर को रिमोट सेंसिंग डेटा इससे प्रदान होगा जिससे क्रिशी के अंदर जो मौजूदा सनचना है उसमें सुधार होगा और आर्थिक स्थिती भी मजबूत होगी ये सारी चीज़ें जो है ब्राजील को मिलेंगे चार साल तक इसका लाव ब्राजील उठा पाएगा PSLV C51 का Amazonia One Mission भारत सरकार की कंपनी New Space India Limited का पहला वानेजिक मिशन है ये मैं बार-बार दोहरा रही हूँ क्योंकि ये New Space India का भी पहला मिशन है और इस साल का भी पहला मिशन है इस रोग का अब बात करते हैं सिंदुनेत्र के बारे में सिंदुनेत्र उपक्रय को भी PSLV C51 के द्वारा ही प्रक्षेपित किया गया है इन 19 उपक्रों में ये भी शामय है अब ये उपक्रय जो रक्षा अलोसंधान विकास संग्ठन द्वारा विक्सित किया गया है एक काम क्या करेगा भारत के सामरिक और वानिचिक हित के लिए ये महतपुन है और हिंद मासागर छित्र में सेंडे और मर्चेंड डवी के जहाजों के निगरानी भी करेगा और इसकी मदद से पडोसी देशों से हम हमारे देश की सुरक्षा भी कर सकेंगे जैसे कि इदर हिंद मासागर में उसके अलावा लदाक से लेकि जो चीन की बॉर्डर हमारी लगती है वहां हमारी सुरक्षा हो पाएगी भारत की इदर पाकिस्तान बॉर्डर पे भी जो भी है अरब सागर वाला एरिया है या बंगाल की खाड़ी वाला एरिया है यहां सब हम मर्चेंट नेवी के जहाजों की निग्रानी के में ये मदद करेगा सिंदू नेत्र से देश की सर्विलान समता में जबरदस्त इजाफा होगा और हिंद मासागर में सेन्य और व्यापारी गत्विदियों पर नज़र रखने में मदद मिलेगी इसके साथ ही इसको DRDO के युवा वेग्यानिकों ने त्यार किया है ये एक महतब पुन बात है सिंदू नित्र उप्ग्रह के लिए कि इसको युवा वेग्यानिकों द्वारा त्यार किया गया है अब हम बढ़ेंगे अगली स्लाइड की और जो कि है PSLV के बारे में हमने बात की कि PSLV C-51 से हमारे उपनों को प्रक्षेपित किया गया है तो यहां यह जानना बहुत ज़रूरी है कि PSLV है क्या Polar Satellite Launch Vehicle अर्थात PSLV भारतिय अंतरिक्स अनुसंधान संक्ठन द्वारा संचालित एक प्रक्षेपित प्रनाली है यह पहला भारतिय प्रमोचक रॉकेट है जो द्रवचर्णों से सुसजित है इसके चार चरण होते है और चारों ही द्रवचरण इसमें होते है इसे भारत ने अपने सैटलाइट को प्रक्षेपित करने के लिए विक्सित किया है प्रक्षेपित करने के लिए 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 प्रक इस्रों के अंत्रिक्ष कारेकरम का मुख्य उदेशन ना केवल उपी उपीजंचिका, उपन, उप्रक्षप्वित क में उसकी सह्यता लिए जाती है। अगस्त 1909 में की गई थी और इसका पहला उपग्रह आरेबट था आरेबट को 1905 को सोविद संगद्वारा अंतरिक्ष में छोड़ा गया था इसका नाम आरेबट के नाम पे हैं जो भारत की महान गणितिग्य हुए हैं इसके साथ ही इस विशे के बारे में हमने विस्तार से च की है हर पहली दो के बारे में हमने बात की है इसी के साथ ही हमारे विशे आज यहीं पर सवापद होता है अब हम देखेंगे आज का प्रश्न आज का प्रश्न है हाल ही में इसरों ने PSLV C51 से Amazonia का सफल प्रक्षेपन किया है Amazonia 1 किस देश से सम्मनित है विकल्प A फ्रांस से, विकल्प B ब्राजील से, विकल्प C यूक्रेन से और विकल्प D इनमें से कोई नहीं आप अपने उत्तर कमेंट सेक्शन में अवश्य दीजेगा आप सभी के जवाब का इंतिजार रहेगा अब हम देखेंगे पिछले वीडियो में पूछे गए प्रश्न को पिछले वीडियो में जो प्रश्न पूछा गया था उसका सही जवाब है विकल्प B यानि की कथन 2 और 3 सत्य है कथन 1 असत्य है हाइड्रोजन की खोज 1866 में नहीं 1766 में की गई थी हैंरी केविंडिस के द्वारा इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं पर हम विराम देते हैं और इस वीडियो और हमारे अन्य वीडियो से सम्मंदित PDF को डाउनलोड करने के लिए आप हमारे Telegram चैनल पर जा सकते हैं वहाँ पर सभी PDF उपलब्ध है और आप वहाँ आसानी से उन्हें डाउनलोड कर सकते हैं और इसके साथ हमारे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद दोन्ट फोगेट तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब तो आर चैनल प्रस्ट बेल इकन तो नवर मिस नप्टेट